मद्य प्रदेश के चिंदवाड़ा जीला विकासकन तामियक अंतरगत ग्राम पंचात भोडिया पानी गाउं में डेड़ सो परिवार निमास करते हैं जहां पर एक ही हेट पंप है जहां पर डेड़ सो परिवारों का पानी भरना होता है जो की डेड़ सो परिवार में एक जो कि बच्चे जब सुबह पानी लेने के लिए जाते हैं तो वहां भीड लग जाती है जिससे बच्चों को एक दो घंटा वहां पर इंतजार करना पड़ता है और उसके बाद अब वापस आते हो तो एक किलोमेटर की घाटी पड़ती है और वे इसकुल जाने में आसमर्थ ह जाते क्योंकि वे 8 बजे जाते 10 बजे उनका नंबर लगता है और साधे 10 पूने 11 बज़े खाना खाके तयार होते है इसकुल जाने में लेट इस 11 बज बाद सब 11 बजे पहुंचे 11 फंदरा को वहां से सिक्छक ने डाटके भगा दिये बच्चों को तो इस तरह समस्या बच फोने कारण और यहां पर दो नले के यह रहे हैं पर act Еकनल पोट बेह रहते पाती हो जैसे काम में जाने करे है तो कि टैनल चाहिए कि दस यह बच जाते तो कभी खवी जिसके घर में कोई नहीं है को उनको ज्यादा समस्या होती है हमारे यहाँ पानी की सूवईदा होना चाहिए क्योंकि सरकार की योजना है जैसे नल जल योजना 'meater तो मेरा कहने के तात पर यह है कि वो योजना हेमारे गाहوں में और पाइपलाइन की सूवईदा हो मैं चाहता हूँ कि बोडिया पानी गाहों में जो पानी की समस्य है वहाँ पे पानी की विवस्ता की जाए ताकि लोगों को ज़्यादा दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। इसलिए मैं आप सभी इस वीडियो देखने वाले दर्शकों से अपील करूँगा कि यदि आप बोडिया पानी गाहों के लोगों की समस्य से प्रभावी थें तो आप हमारे तामियब लाग के अधिकारी पीएसी विभाग में 0-71-47-27-22-78 में बात करके उन पर दबाव बनाक कर सयोग करें ताकि इस गाहों में पानी का विवस्ता हो जाए मदप्रदेश चिनवाड़ा से मेराज परतेती इंडिया अनहट के लिए